Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari भारत। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं SSC_MTS exam 2021 के बारे में, जिसमें 9 अक्टूबर फर्स्ट शिफ्ट है आज। और पहली शिफ्ट में मतलब पहली शिफ्ट का कैसा रुझान है, मैथ जी के रीजनिंग के क्वेश्चंस को देखने वाले हैं, सभी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। तो दोस्तों, आप सभी को बता दें, अगर आप SSC_MTS की तैयारी कर रहे हैं, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में अपनी जॉब लेना चाहते हैं, भर्ती होना चाहते हैं, तो चैनल को यार सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आपका किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं वीडियो को, समय नहीं गवाएंगे। तो दोस्तों, पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। पहला सवाल है, यूको बैंक की स्थापना कब की गई थी? देखिए, यूको बैंक की बात करें तो यूको बैंक की स्थापना 1943 में 1943 को की गई थी। इसी टाइप से आपसे कुछ पूछा जाता है, जो आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, इसका नाम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कब से पड़ा? तो इसका पहले ये इम्पीरियल बैंक के नाम से हुआ करती थी। 1955 में इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया था, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कर दिया गया था। 1935 के अधिनियम से आपकी क्या किसकी शुरुआत होती है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की शुरुआत होती है। ठीक, तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। चलिए फ्रेंड्स, समय स्टार्ट करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय फुटबॉल कोच संघ के मानद अध्यक्ष कौन बने हैं? देखिए, भारतीय फुटबॉल संघ, फुटबॉल कोच संघ के मानद अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका तो सही जवाब है आदित्य ठाकरे। कौन बने हैं? आदित्य ठाकरे। बात करें फुटबॉल की, तो यहाँ पर अगर फुटबॉल के बारे में देखें तो फुटबॉल के लिए कुछ कप हैं, जैसे आपका डूरंड कप हुआ, डूरंड कप काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आपका संतोष ट्रॉफी है, काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सुब्रतो कप है, काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो ये क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, इनका संबंध किस खेल से है। क्लियर है? चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस जिस दिन मनाया जाता है वो कौन सा दिन है? तो राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस का मतलब होता है डॉक्टर्स डे। तो आपका जो डॉक्टर्स डे है वो 1 जुलाई को मनाया जाता है। ठीक, डॉक्टर बिपिन चंद्र पॉल के जन्म दिवस पर। किस पर? डॉक्टर बिपिन चंद्र पॉल के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है 11 जुलाई को क्या मनाया जाता है? तो 11 जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे यानी कि विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। 4 जुलाई की पूछ सकता है तो 4 जुलाई को क्या मनाया जाता है? अमेरिकी स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। ये भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बाबर और अफगानों के बीच घाघरा का युद्ध कब हुआ था? देखिए, बाबर के बीच में और अफगानों के बीच में जो घाघरा का युद्ध हुआ था ये हुआ था 1529 में, फिफ्टीन नाइनटीन, फिफ्टीन ट्वेंटी नाइन के बीच में हुआ था। क्लियर है? तो बाबर और अफगानों के बीच में कब हुआ था?
पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि बेंगलोर को ये लिखा जाता है number nine eight seven six eight five four three two लिखते हैं तो एल्लोरा को क्या लिखेंगे? देखिए सबसे पहले बहुत आसान है, इसमें हमें नंबरिंग करनी की ज़रूरत नहीं है, ये क्वेश्चन आसान है। देखिए जैसे यहाँ पर आपका ई आ रहा है पहला, इसमें ई देखिए तो ई सबसे लास्ट वाला है, ई के लिए इन्होंने क्या लिखा है टू, तो हम ई की जगह पे क्या लिख देंगे, टू लिख देंगे। क्लियर है। एल आ रहा है, एल के लिए यहाँ देखिए लास्ट से फोर्थ पे, लास्ट से फोर्थ पे क्या है फाइव, तो एल के लिए क्या हो गया फाइव, एल डबल टाइम है तो फाइव फाइव। ओ की बात करें तो ओ यहाँ से देखें तो ओ किस पे है, थर्ड लास्ट से, थर्ड लास्ट पे क्या है फोर, तो ओ की जगह पे हम क्या लिख देंगे फोर लिख देंगे। अब आते हैं आर पे, आर के लिए अगर यहाँ बात करें तो सेकंड है और सेकंड पे क्या है यहाँ थ्री, और इसके बाद ए वर्ड आता है जो कि आपका देखिए बी के बाद है और जी के बाद है, तो देखिए आठ आठ दोनों कॉमन है तो आठ लिख देंगे। तो क्या हुआ दो सौ पचपन चार सौ अड़तीस, क्या होगा दो सौ पचपन चार सौ अड़तीस किसको लिखा जाता है, एल्लोरा को लिखा जाता है उसकी कोड भाषा के अंदर, किसको, एल्लोरा को। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यदि कोई वस्तु चार सौ अस्सी रुपये में बेचने पर बीस प्रतिशत की हानि होती है तो लाभ कमाने के लिए वस्तु पर कितना विक्रय मूल्य करना होगा। देखिए यदि कोई वस्तु बीस परसेंट की हानि होती है, इसका मतलब कोई वस्तु सौ रुपये की थी, बीस परसेंट की हानि पे बेचा, इसका मतलब हमने उससे कितने पर बेचा, अस्सी परसेंट पर बेचा। अस्सी परसेंट की वैल्यू कितनी दे रखी है, चार सौ अस्सी रुपया। क्लियर है भाई, कोई वस्तु हमने बीस परसेंट की हानि पे बेच दी, इसका मतलब हमने उसे कितने पर बेचा, अस्सी परसेंट पे बेचा। अस्सी परसेंट का मतलब क्या हो गया, चार सौ अस्सी रुपया पे बेचा। बीस परसेंट का अब हमें लाभ लेना है, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से एक परसेंट की वैल्यू निकाल देंगे, तो एक परसेंट की वैल्यू क्या आएगी, चार सौ अस्सी बटे अस्सी। ठीक है, अब हम यहाँ से एक सौ बीस परसेंट की वैल्यू निकाल सकते हैं, क्योंकि हमें बीस परसेंट का क्या चाहिए, लाभ यानी कि प्रॉफिट चाहिए, तो हम क्या कर देंगे, यहाँ एक सौ बीस का एक सौ बीस का गुणा कर देंगे। क्लियर है, कैंसिल आउट करके देखते हैं, तो हमें सौ का लगाना होगा इस पर, भाग क्योंकि परसेंट भी हटाना है। ठीक है, तो जीरो से गया जीरो, जीरो से, अच्छा जी इसको उठाते हैं, जीरो से गया जीरो, ठीक, और चार से गया तीन बार, चार से गया चार, छः से, हाँ, दो से काटते हैं छः बार और दो से काटते हैं पाँच बार। तो अगर हम गुणा करेंगे तो ये बचेगा अड़तालीस गुणे छः बटे आठ गुणे आठ बटे दस, तो आठ छक्के अड़तालीस, छः छः छत्तीस। ठीक है, तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर दोबारा से देखते हैं, देखिए एक बार, अस्सी परसेंट का मतलब है, एक परसेंट का मतलब हो गया चार सौ अस्सी बटे अस्सी। हमें क्या चाहिए, बीस परसेंट का लाभ, यानी कि एक सौ बीस परसेंट, तो एक सौ बीस का गुणा कर देंगे बस इसमें। जीरो से गया जीरो, चार दूनी आठ से उड़ा दो, आठ छक्के अड़तालीस, जीरो, तो बारह का गुणा करेंगे जीरो, बारह छक्के बहत्तर, यानी कि कितने में बेचनी होगी वस्तु, सात सौ बीस रुपया में बेचनी होगी, तब जाके हमें क्या होगा, उस पर कितने परसेंट का बेनिफिट होगा, बीस परसेंट का प्रॉफिट होगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में केंद्रीय राजस्व अधिनियम किस वर्ष घोषित किया गया था? देखिए भारत में जो केंद्रीय राजस्व अधिनियम है ये घोषित किया गया था कब, उन्नीस सौ तिरसठ में। कब किया गया था? उन्नीस सौ तिरसठ में भारत में केंद्रीय राजस्व अधिनियम वर्ष घोषित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व प्रसिद्ध पुस्तक कामायनी के लेखक कौन है? इसके बारे में कौन नहीं जानता। अगर आप तैयारी कर रहे हैं और कामायनी पुस्तक के बारे में नहीं जानते तो अभी का तैयारी मजबूत नहीं है। तो कामायनी पुस्तक के प्रसिद्ध लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद हैं। कौन है? जयशंकर प्रसाद है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रीजनिंग का है। अगर कोई सीरीज दे रखी है three ten twenty thirty three forty nine sixty eight, तो नेक्स्ट हम क्या होगा? देखिए तीन में अगर हम कितना जोड़ते हैं, प्लस का सात जोड़ते हैं तो क्या होगा आपका, दस हो जाएगा। दस में अगर दस जोड़ते हैं तो क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा। बीस में अगर हम तेरह जोड़ते हैं तो कितना हो जाएगा आपका, तैंतीस हो जाएगा। तैंतीस में हम कितना जोड़ते हैं तो यहाँ तीन तीन बढ़ रहा है, देखिए तीन तीन, तो यहाँ ये हो जाएगा सत्रह, सात और तीन दस, दस और तीन तेरह। चलिए दोस्तों तो यहाँ पर देखते हैं सबके अंदर क्या हो रहा है, एडिंग हो रही है, यानी कि यहाँ पे सात जुड़ रहा है, यहाँ पर तेरह जुड़ रहा है, तो दस जुड़ रहा है, यहाँ पर तेरह जुड़ रहा है, यानी कि तीन तीन जुड़ रहा है। यहाँ पर देखें तो ये सोलह जुड़ेगा, यहाँ पर देखें तो उन्नीस जुड़ेगा, और यहाँ पर देखें तो क्या जुड़ेगा आपका, बाईस जुड़ेगा। यानी कि अड़सठ में आपको बाईस जोड़ना होगा, सिक्सटी एट में कितना जोड़ना होगा, बाईस। तो सिक्सटी एट में बाईस जोड़ देंगे तो आठ और दो दस, छः और दो आठ और एक नौ। तो नेक्स्ट वाला जो टर्म होगा वो दोस्तों कितना होगा, नब्बे होगा। क्या होगा आपका नेक्स्ट टर्म, क्या होगा, नब्बे आपका अगला पद होगा। तो आपकी क्लियर हो गई, क्लियर। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि पंद्रह वस्तुओं का लागत मूल्य बारह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हो तो लाभ प्रतिशत क्या होगा? बहुत आसान सा सवाल है। पंद्रह वस्तुओं का लागत मूल्य यानी कि पंद्रह वस्तुओं का जो कॉस्ट प्राइस है, लागत मूल्य का मतलब क्रय मूल्य, कॉस्ट प्राइस बारह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर यानी कि बारह के एसपी के बराबर है। तीन से काटेंगे तो पाँच और तीन से काटेंगे तो चार। यहाँ से हम निकालेंगे CP ratio SP, cost price का रेशियो सेलिंग प्राइस से, तो कितना आएगा, चार अनुपात पाँच आएगा। कितना आएगा, चार अनुपात पाँच। अब पूछ रहा है कि लाभ प्रतिशत क्या। देखिए कोई वस्तु चार रुपये की थी, हमने कितने में बेची थी, पाँच में बेची, हमें कितने का फायदा, एक का।
हमें कितने का फ़ायदा? एक का, चार पे इंटू हंड्रेड परसेंट, तो यहाँ से कितना आ जाएगा? पच्चीस परसेंट आपका सही जवाब आ जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी उच्चतम आवृत्ति वाली विद्युत तरंग, विद्युत चुंबकीय तरंगें हैं? देखिए उच्चतम आवृत्ति वाली जो विद्युत चुंबकीय तरंग होती हैं वो होती हैं गामा किरणें। कौन सी किरणें होती हैं? गामा किरणें होती हैं उच्चतम आवृत्ति वाली चुंबकीय विद्युत तरंगें। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक सौ चौबीसवां संवैधानिक संवैधानिक संशोधन विधेयक 2019 इससे संबंधित है, तो इसका सही जवाब है आर्थिक आरक्षण से। देखिए जो एक सौ चौबीसवां संशोधन विधेयक है वो आर्थिक आरक्षण से संबंधित है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोयाबीन का वैज्ञानिक नाम क्या है? देखिए जो सोयाबीन होता है इसका वैज्ञानिक नाम होता है ग्लाइसिन। क्या होता है? ग्लाइसिन सोयाबीन का वैज्ञानिक नाम होता है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं, रामचरितमानस में कितने कांड हैं? रामचरितमानस में कितने कांड हैं? तो रामचरितमानस में कुल मिला के सात कांड हैं। जैसे आपने सुना होगा सुंदर कांड, लंका कांड, इस तरीके से कितने कांड हैं? सात कांड हैं किसके अंदर? रामचरितमानस में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कोशिकांग को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है? तो जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है, माइटोकॉन्ड्रिया होता है इसको कहा जाता है कोशिका का कोशिका, कोशिका का पावर हाउस। क्या कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का कोशिका का पावर हाउस। नेक्स्ट है डूरंड कप। अभी मैं इसी की बात कर रहा था, तो डूरंड कप किससे संबंधित है? फुटबॉल से। डूरंड कप हुआ आपका, सुब्रतो कप हुआ और संतोष ट्रॉफी हुई, ये सभी किससे संबंधित है? फुटबॉल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपड़े को दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में काटा जाता है। यह सबसे बड़ा टुकड़ा 16 मीटर हो तो काटने से पहले इसकी लंबाई क्या है? यहाँ पर सबसे बड़ा टुकड़ा क्या है? चार यूनिट। ठीक, चार यूनिट की वैल्यू कितनी है? सोलह मीटर। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी? चार चौके सोलह, चार बार कटेगा। तो कपड़ा टोटल कितना है? चार तीन सात, सात और दो नौ, यानी कि नौ यूनिट की वैल्यू कितनी होगी? नौ चौके छत्तीस होगी। कितनी होगी? छत्तीस मीटर होगी। तो कुल कपड़े की लंबाई छत्तीस मीटर होगी। चलिए नेक्स्ट सीरीज आपके लिए है, आप लोगों को ये लगानी है और बताना है इसमें नेक्स्ट टर्म क्या होगा। दोस्तों कैसा लगा वीडियो? वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। SSC_MTS के स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय Bharat, take care, bye bye, love you all.